हेलो फ्रेंड जया मातादी फ्रेंड आ देखिया आमको लेडिस क्या बनाना बताऊंगी बिगनर वीस्ट को बड़े अराम से बना सकते हैं इसमें कोई डिजाइन नहीं बनाया मैंने यहाँ पर मैंने 86 फंदे डाले हैं और उसको दोनों साइड से उल्टा उल्टा एक दो थीन धारिया बनाये इसके बाद 6 लाइन हमने सीधी उल्टी फिर 6 ही हमने इह उल्टी उल्टी बनायें एक दो तीन, चार पांच छे एक दो तीन, चार पांच छे तो इस तरीके से छे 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 सलाईया बनाते हुए एक दो तीन और चौत हे डिजाइन पर हम अब फंदे कम करेंगे तो इनको हम चार हिसो में डिवाइड करेंगे चार या पांच हिसो में यहाँ पे देखिए दस फंदे हम यहाँ रखेंगे दस सी फंदे हम यहाँ पे रखेंगे और बीच में सत्रा सत्रा फंदे तो देखिए कैसे करेंगे हमें धागा आगे करके ख्यान से देखिए दो तीन चार पांच ते साथ आठ नो और दस धागा बीचे करके तीन फंदे का एक करेंगे ऐसे उतारा और इसीधा बनाया और इस उपर से उतार दिया अब धागा आगे करके सोला फंदे हम इस और 17 एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस अब देखिए फ्रेंट दस फंदे बनाए फिर तीन का एक करा फिर अठारा फंदे बनाए फिर तीन का एक करा फिर से हम अठारा फंदे बनाएंगे तो अगला में 3 का एक करना बताऊँगे आपको कैसे करना है तो पहले मैं 18 फंदे ऐसे बना लेते हूँ 3 4 5 अब देखिए 18 फंदे बना लिए अब धागा पीछे करेंगे इस तरीके से दो फंदे हम स्लिप करेंगे और इसको बनाएगे और जो दो स्लिप करें इनको इसके उपर से ऐसे उतार देंगे फिर धागा आगे करके 18 फंदे फिर हम ऐसे उल्टे उल्टे बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, के, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, इपारा, तेरा, तौदा, पंदरा, तोला, ततरा, अठारा धागा पीछे करके फिर से 2 फंदे हम ऐसे स्लिप करेंगे और ये बना दिया है और जो 2 स्लिप करें इनको हम इसके ऊपर से ऐसे उतार देंगे और अगले ऐसे बनादेंगे उल्टी चलाई पूरी उल्टी बना के एक बार सीधी पे फिर दिखाऊंगे अब देखिए फ्रेंट ये पहला फंदा हमने स्लिप करा इसके बाद हमारे दस फंदे थे तो अब हमारे नौ फंदे बचेंगे देखिए एक अब यहां से हम कौंट करेंगे ये तो हमारा एजिस्टिक चे एक दो तीन चार पांच छे ताथ आठ और ये नौ अब धागा एक करेंगे यहां पे यहां पे हमेशा हम तीन का एक करते जाएंगे जब तक हमारे पास सिर्फ इन तीन के एक का एक एक फंदा ना बच जाता फिर धागा आगे करके तो आगे हम ऐसे ही अब हमारे पास सोला सोला फंदे बचेंगे सेंटर में क्योंकि एक फंदा यहां गट फिर से हमने तीन का एक तीन का एक करते जाना है और जब तक हले पास साथ फन्दे तक हम यहां कम करते जाएंगे और यह समारी क्ईले नूरी और गरल की मैंदा इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इजी मैंने बिगनर के लिए बनाना बताया है, तो ऐसे आप फंदे घटाते जाएए, और फिर इसका सेकेंड पार्ट में आपको बनाना बताऊंगी, दो पार्ट में बनते हैं, देखें, तीन का एक कर दिया, फिर धगा आगे, सोल पी पे लेके यह बंद के दिये, और थोड़ा से धागा यहां पे छोड़ दिया, मैंने काटके, तो अब इस साइड को हमें, दूसरा पार्ट बनाएंगे, इसका, तो यह मैंने 10 फंदे बनाएं, 10 फंदे देखें कैसे डालने हैं, दोनों तरफ हमने सिंगल धागा लेना है और यह देखें, ऐसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इस तरिके से 10 फंदे डालने हैं, और दोनों साइड से इसको उल्टा उल्टा बनाते जाना है, अब देखें, अब इसका, जितना पोश्चन इसका है, देखें, यहां से यहां तक, जब तक हमने फंदे बढ़ाने हैं, इसमें, उल्टी स्लाई है, यहां पर हम, यह मैंने देखें, असी स्लाईयां बनाई हैं, तो 40 धारियां बनके आई हैं, अब पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, और एक फंदा यहां पर बढ़ा देंगे, और अगले फंदों को हम ऐसे प्लेन ही बनाएंगे, कुछ भी नहीं करना है सिर्फ दोनों साइड से उल्टा-ल्टा इसको बनाते जाना, इस लाई भी हम उल्टी बनाएंगे, अगली हम इसको उल्टी ही बनाएंगे, तो इस लाई को ओे दिखें, मैंने पूरा कंप्लेट कर लिया, उल्टा-उल्टा, अब सीधी साइड पे आगे हम, तो सीधी साइ साइड पर जहां से उल्टी साइड शुरूई है वहां पे एक फंदा बढ़ाया है तो आप ऐसे ही इसको बढ़ाते जाए यह देखिए एस लाई हमने पूरी उल्टी बना लेनी है यह बढ़ा वह फंदा इसको भी उल्टा बना लिया और धागा पीछे करके इसको सीधा बना पचास फंदे तक बढ़ाएंगे अब पचास तक आपका लेन्थ कंप्लेट हो जाती है तो पचास ही बढ़ाएंगे अगर पचास पे भी आपकी लेन्थ कंप्लेट नहीं होती है तो आप इसको जादा बढ़ा सकते हो क्योंकि देखिए ऐसे हम इसको यहां से इसको यहां स हमने फंदे बढ़ाना स्टार्ट करें हैं तो मैं आपको दिखा देती हैं थोड़ सा यहां से यहां से यहां तक इसकी लैंध हमने कंप्लेट करने हैं फंदे बढ़ाते बढ़ाते इसको बनाते जाना है यहां से हमने इसको यह दिखे ऐसे जोइंट कर दिया है यहां से यहां में हमारा यहां पर एक एक फंदा बढ़ता जाएगा यह हमारी सीधी साइड है तो यहां पर हम बिल्कुल उल्टी स्लाइब बनाते जाएंगे तो यह सभी फंदे में बढ़ा लेती हूं जब तक हम सेंटर तक नहीं पहुंच जाते जब तक हम ऐसे ही फंदे बढ़ाते जाए बढाने के यसे साइड को मैं आगे कम करेंगे उसमें आगे साध्हें कि आ एडेला हमने स्लिप करा है na 1 बड़ा दिया यहां पे एक साध्हा पेड ंसे तिर्छा बनता जाएगा तो फॉर को आगे को सब्सक्राइट दिखा आप को है एक साइड को अब यहां से दोधारियाय एक और तो यह मैंने ऐसे ही प्लेन बनाई है पचास बंदों के अब कोई फंदे हैं बढ़ाया है यहां से अब यहां से एक-एक फंदा जैसे बढ़ाया वैसे ही एक-एक फंदा कम करते जाएँगे और तक इसको कम करते जाएंगे और देखे कैसे फंदे कम करेंगे हैं प मिलांगे या ऐसे मिलाएंगे इक को एसे रखेंगे और एक साइड का यहा से यहां तक कई इसको जाएदेश्राइगे और यहां से शिलक्ते को स्टार्ट करेंगे ऐसे और यहां तक इतना इतना इसको यहां से यहां तक सिलेंगे तो यह मैं आपको सिलना बताती हूं कैसे सिलेंगे हम यह वाली सलाईने हमने नापने थी यह वाली जो हमारी तिर्ची बनाई यहां से यहां आई है इसको हमने ऐसे नापना है यहां से हमने फंदे बढ़ाने स्टार्ट करें है वहां से ऐसे रखेंगे इसको और ऐसे पूरा ब्रावर लैंद है इसकी और यहां से ऐसे इसको सिलते जाएंगे तो बहुत ही सुंदर हमारी हैेabeiपम और हमारी सीधी साइड होशान और है हमारी उन्टी साइड है ऐसे सिल देंगे इह मैं आपको सीवराइबिस दोन क स्युद्ध मेन इस बताओंगी पहले हम इसको ऐसे ही आफ कि ऐसे नाप्ते जाएंगे जैसे हमारे फंने कम प्लेट हो जाएंगे तो फिर हम ऐसे पहला ह्ःथ हमने लोग र पूर्श को हम प्रड़ कर Самी और अगले दो दो कहा कर दिया अब पूरी साइग वृडुी बना दे एंगे और फिर इसको हम फिर से एक फंदा यहाँ पर कम करेंगे जब हम फिर से उल्टी स्लाइब आएंगे तो यह पूरी स्लाइब मैं यह भी बना लेती हूँ और इसके बाद सीधी स्लाइब भी पूरी सीधी बनाके एक बार फिर यहाँ पर फंदे कम करना बताती हूँ आपको ऐसे ही हम कम करते जाएंगे और फिर दस फंदे बचने के बाद फिर ऐसे ही ये पट्टी हम बनाते जाएंगे दोनों साइड से उल्टा-उल्टा तो ये मैंने 40 धरियां बनाई हैं तो ये बना लेती हूँ पूरा फिर आगे आपको इसको सिलना बताऊंगी बहुत इजी तरीके से फिर हमने ये पूरी स्लाई फिर उल्टी यहां तक इसके बाद फिर पहला फंदा सिलिप करा फिर दो केई करें तो इस तरीके से फिर जैसे हमारे बढ़ते गए वैसे ही खड़ते जाएंगे तो ये मैं बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आगे का अब देखे फ्रेंड ये पूरी डोरी बना ली मैंने अब हम उल्टी साइड से इन फंदों को बंद करेंगे तो देखे पहला फंदा ऐसे सिलिप करा धागा अगे करा और एक फंदा बनाया पीछे वाला इसके उपर से उतार दिया फिर अगला बनाया पीछे वाला इसके उपर से उतार दिया ऐसे हम सभी फंदों को बंद कर दे अब देखिए यहां से धागा काटती है मैंने अब इसके अंदर ऐसे डाल के इसको यहां पे गांट लगा देंगे टाइट सी और इसको बाद में फिर क्रोशिय से या सुई से अंदर की साइड ऐसे फॉल्ट करतेंगे तो इस तरीके से हमारे दूसरा पार्ट बनके हमेट हो गया है तो देखे हमारे घंसे सीधी साइड हमने निचे की साइड रखे इस तरीके से अब यह जो हमारे दूसरा पार्ट है इसको हम उल्टा करके हैं convincing से इंटर वाला हिस्सा है इसट्र वाला और देखे था remains कि इसको यहां पर थोड़ा सा नोट लगा देंगे राइट सा तक कि यहां पर निसानी बन जाए कि यह खुल देना ऐसे और फिर इसको सिलना स्टार्ट करेंगे हम लिक्वार फिर इसके अंदर से ऐसे निकार देंगे और यहां पर नोट लगा देंगे अच्छे से कि यहां इसे हम इसको अब देखिए ऐसे बराबर मिलाते हुए इसको नीचे तक सिलनेंगे अब देखिए यहां पर जहां से हमने बनाना स्टार्ट कर रहा है तो यह धागा बचा हुआ है हम इसी से इसको पहले सिल देंगे तो मैं एक आट खोल लेती हूँ पहले कि दिखाती हूँ आपको जो बचा हुआ धागा है इसका यूज़ भी हो जाएगा अब यह देखिए फ्रेंड यहां से सिलना स्टार्ट करेंगे हम देखिए एक पंदा यहां से लेंगे और एक यहां से इस तरी के से लेकर दूसरी साइड तक पूरा सिल देंगे ऐसे ही अब करेंगे पिल्ड़ की बचल बच्ट करेंगे लेकर दूसरी करेंगे चछब कर दू sorry तो पूरा राउंड में ऐसे मिलाते हुए इसको नीचे तक सिल देंगे यहां तक पिर दिखाती में आगे कापको अब इसका फाइनल लू कि दोनों साइड से सिल दिया मैंने इस तरीके से यहां तक और यह डोरी बांधने के लिए दोनों साइट बच किए और दिखिए इस तरीके से आए गाए और यह आगे वाला डिजाइन तो प्रेंड एक वाज रूट आए किजिएगा इसको बहुत ही सुन्दर कैप है तो प्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू